पाइवर टेबल होती है सर पाइवर टेबल का में काम होता है डेटा को अनलाइज समराइज और रिपोर्ट जनरेशन के लिए अच्छा चीक है जी इसके लिए डेटा आपका कंटीनियूरस होना चाहिए है हेडिंग प्रॉपर होनी चाहिए कहीं भी मर्ज औगरा नहीं होना चाहिए डेटा डेटा की फॉर्म में होना चाहिए अगर जैसे फॉर्मेटिंग होती है तो वह भी दिक्कत करती है तो डेटा हमेशा एकदम सिंपल होना चाहिए कितने कॉलम्स और कितने डेटा पॉइंट्स ले सकते हैं कितने भी वह कोई उसकी लिमिट नहीं है बाकि इसकी अगर कहीं प्रॉब्लम आती है तो यह लिमिट्स में आपको पता पड़ जाएगी कि कहीं इसकी लिमिट्स में तो कुछ नहीं अलाकि जहां तक मुझे याद आ रहा है ऐसा कुछ नहीं पर फिर भी देख लेते हैं पाइवर्ट का यह रहा पाइवर्ट टेबल एंड पाइवर्ट चार्ट की पाइवर्ट टेबल रिपोर्ट्स वाना शीट रैम के उपर डिपेंड करता आपकी यूनीक आइटम्स पर मरलब जितनी रो हैं आपकी उतना ही आइटम ले सकते हैं रो कॉलम इन पाइवर्ट टेबल रिपोर्ट लिमिटेड बाय अविलेबल मेमोरी यह भी मेमोरी के उपर डिपेंड करता है रैम के उपर आपके ओके ओके रिपोर्ट फिल्टर दोसो चपन दोसो चपन इसलिए क् की वू के तो चपन ही ले सकते हैं आपके अपसर बनाई पाइवत में मुस्ट्ली क्या होता है कि सर ये नॉर्म पाइवत है मझा लब जो हमारी 2007 2010 तक की पाइवत में एक ही डेटा पर आप काम कर सकते थे एक ही डेटा के उपर प्राइवयट बना सकते थे बट उसके बाद 2013 में एक ऐसा option आया है जिससे आप कितनी भी टेबल अंदर डाल सकते हैं एक ही पाइवर्ट में जो आपस में लिंक हो सकती है अच्छा कित नीटेबल डा सकते हैं मतलब तीन चीट चार शीट में अलगलग डेटा है लगलग टेबल से हैं वो उनको इंटर अकर सकते हैं कर सकते हैं पर उसका भी एक concept है ऐसके concept के basis पर होता है क्योंकि जो master का concept होता है कि कोई भी software बनाते हैं तो हम master create करते हैं जैसे item का एक master हो गया employee name का एक master हो गया और आपका department का एक master हो गया तो उन masterों को आपस में connect ही आजा सकते हैं तो वह चीज पर खाली वह वैल्योवल है, ऐसा नहीं कि आपके पास यहाँ पर कुछ डेटा है और ऐसा ही डेटा किसी और शीट पर तो वर्क नहीं करेगा, तो फाइदा नहीं है उस चीज का, उसको एक ही जगा लगा के आपको तब काम करवाना पड़ेगा, अगर ऐसा है त हाली डेटा पर क्लिख हो पाइवट टेबल पर करें वह अपने आफ डेटा सेलेक्शन ले लेगा, पूरा, ठीक है जी? जो भी उस sheet में है, जो भी sheet में data की form में है वो collect कर लेगा, चेक करने के लिए कि private table क्या data लेगा, आप इस पर click करके control A दबाईए, जितना control A, डेटा को select करके, जितना control A के range में आएगा, वो आपका ले लेगा, अब इसमें क्या होता है कि जैसे माल लीजिए आपका data बीच में यहां गायब है, एक पूरी row blank है, अगर एक भी इसमें character है, तो यह control A पर पूरा लेगा, पर माल लीजिए एक missing है, तब control A दबाएंगे तो सिर्फ इतना लेगा, ओके, वो space एक limit मानके चलता है, बस वही रोग देता है, आपके, वो ब्रेक कर देता है, तो यह चीज इसमें इसकी यह मतलब selection की, फाइवर टेबल की नहीं, हर किसी selection की, जिसमें selection की जुरुत पड़ती है, sorting filter वगरा में भी आप करते हैं, तो यही चीज दिकत आती है, हर जगे, तो अगर ऐसा है, तो आपको ऐसे, मतलब row blank है, तो तो आपको manually select करना पड़ेगा पूरा data, अगर आप अगर बीच में ब्रेक नहीं है, तो आप direct इसमें कर से उपर क्लिक करके, पाइवर टेबल, इंसर्ट में जाकर पाइवर टेबल पर क्लिक कीजिए, यह पाइवर टेबल आ जाएगा, आपका, पाइवर्ट का जो shortcut है, आल्ट डी पी, यह old वाला shortcut है, नया वाला, जो है, आल्ट एन, वी, टी, इस तरह से कर सकते हैं, आल्ट वाला शॉटकट्स की जो मैंने बताए थी आपको कि आल्ट दबाते हैं तो यह करेक्टर आ गया एन लिखा आ गया एन दबाया फिर पाइवट टेबल पर वी आ रहा है और यहां पर टी आ गया तो आल्ट अवी टी भी एक शॉटकट हो जाता है ठीक है जी बाकि इसको कर देंगे यहां पर आपके पास option है new worksheet पर लाना चाहते हैं मतलब नई sheet पर पाइवट बनके आ जाए या existing में कहीं डालना चाहते हैं अगर existing में डालना चाहते हैं तो आपको location देनी पड़ेगी कहां पाइवट आएगा नहीं तो new sheet में by default यह जाता है अब यहां पर क्या हो अब इसमें इंसर्शन के क्या mode है या आप इनको क्लिक करेंगे पहले तो automatic यह अपने आप चूज करता है अगर क्लिक करते हैं तो अगर आपको row या column में कहीं भी ले जाना है एक तो आप यहां पर drag करके ले जा सकते हैं तो बाहर करेंगे तो गाय बुजाएगा और नहीं तो इस पर right click करेंगे तो यहां पर option आ जाते है add to report filter, add to row label, add to column, label, add to values जो नीचे की चार है वहां यहां पर option आ जाते हैं कि किस में add कराना चाते है तो जिसकी priority होती है जैसे हमें चाहिए कि employee wise data चाहिए तो name को हम row में select कर लेंगे हमारे पास unique आ गए अब उसके ब जाल दिया हमने, इस पर click करते ही values में चला जाएगा calculate, अगर नहीं जाता है तो यहां से चलेंगे, कई बार क्या होता है कि यहां पर count, sum of sales आ रहा है, count of sales आ जाता है, तो इसके लिए क्या करेंगे, इस पर normal click करेंगे, left click, value field setting, और यहां पर आपके option है, आप sum करना चाहते है काउंट करना चाहते है, average दिखाना चाहते है, maximum value दिखाना चाहते है, minimum product इस तरह से, आप कुछ भी ले सकते है, जाता तर हम sum का use करते है, summarize करने के लिए, इस में product क्या होगा, इस में product तो कुछ नहीं है ना, किस चीज का, product किस का किस का ले सकता है, इस case में तो यह sum आएगा या count आएगा, average आएगा, product में, सब को multiply कर देगा, आपस में, अच्छा हो सब को multiply कर देगा, मतलब जैसे हरीश के अंदर जितनी भी value होगी, उन सब को multiply कर दालेगा, अच्छा, ठीक है, ठीक है, तो sum से यह आ गया मेरा, मैं city को भी add कर लेता हूं, तो मेरा जो city नीचे थी, यहां पर आप देखेंगे, हर एक की city wise sales आने लगी, अब इसको ऐसा करता हूं, क्योंकि city का normally हर एक के पास एक ही city दे रखे है, मैंने, तो data में थोड़ी सी modification कर देता हूं, ताकि यह इन तीन cities में ही दे देता हूं, ठीक है, इस से क्या होगा, हर एक की value बदल जाएगा, मुझे क्या करना है, अब जब पाइवट टेबल पर select करेंगे, तो यहां पर एक पाइवट टेबल tools के नाम से आ जाता है, इसमें option और design आपके दो tab खुलेंगे, तो option में आपका है refresh, जैसे refresh करेंगे data refresh हो जाएगा, इसमें हमने कुछ add किया, यह refresh करना क्यों पड़ अपने पर changes है, यह तब update होंगे जब आप उसे refresh करेंगे, otherwise यह refresh नहीं होगा, अच्छा को changes करेंगे तो refresh करना पड़ेगा, जैसे changes करते हैं, अब यह changes कर दी है, अब यहां जाके मुझे क्या करना है, refresh करना है, पाइवट टेबल टूल से option refresh, अब हर एक की city wise sale आ गई, जैसे हरीश की total इतनी है, फर्दाबाद में कितनी है, नॉइडा में कितनी है, पूना में कितनी है, इस हिसाब से इनकी जिस city में होगी वो sales आ गई, दूसरा इनको expand और यह आपको minus का button दिख रहा है, जैसे minus करेंगे तो यह total में दिखाएगा, अगर एक साथ सब को minus में ऐस से plus select करना हो, तो यहाँ पर expand और collapse के button है, ठीक है जी, collapse कर देंगे तो खाली employee wise दिखा रहा है, expand कर देंगे तो यह भी दिखा रहा है, अब आपको चाहिए कि यह city wise चाहिए, प्या है कि अभी तो हमने employee wise कर दी, name wise, अब चाहिए city wise, तो यहाँ पर जिसकी priority होगी वो top में पर है, हम city को ऐसे drag करके ऊपर डाल देते है, तो अब यह city wise चाहिए, तो city में कितनी sales है, और city के अंदर-अंदर कितनी sales होई, मतलब दिल्ली की total sales इतनी है, जिसमें से इसकी इतनी है, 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 ठीक है पर पाइवट टेवल के लिए बेस क्या है I mean किस तरह का डेटा होना जरूरी है जैसे लिमिट्स तो आपने अफ़ता दी होने चाहिए उसमें more than columns ऐसा कुछ है कि more than two factors होने चाहिए या three factors होने चाहिए ऐसा का जरूरी है नहीं नहीं जैसे मैंने यहां पर दो एड़ किया ऐसे आप कितने भी एड़ कर सकते हैं बस यह है कि वो डेटा आपका दस लाक से उपर exceed ना करें मतलब दस लाक यूनिक identifier नहीं आने चाहिए क्योंकि इसकी लिमिट इसलिए है क्योंकि इसमें रूई ही उतनी है अच्छा दस लाक इन दस लाक डेटा पॉइंट साब बोल रहे हैं अब क्या होगा कि माली जी अब यह जैसे एक सेल में यह आ रहा है एक में यह आ रहा है तो यह वैल्यू जब तक दस लाक से exceed कर जाएंगी तो दिक्कत करेंगा ओके ठीक है दस लाक से उपर के डेटा के लिए आप एकसे सी यूज़ कर सकते हैं वहाँ एक करोड के आसपास ले लेता है ठीक है और जब उससे उपर जाता है तो और एक करल स्क्यूल यह सब आ जाते हैं फिर हैवी डेटा सॉफ्टवेर आ जाती है ठीक है तो हमने यहां पर निकाल दिया city wise name wise अब यह थोड़ा सक क्या है कि हम इनको न जैसे मैंने का कि name को दिखाओ city को इधर column में दिखाओ तो यहां पर यहां पर column में आ गया और यह यहां हरीश की दिल्ली में कुछ नहीं है फरिदाबाद में इतनी है नौड़ा में इतनी पूना में इतनी जैसा formatting करना वह भी कर सकते हैं हां तो यह city को हम वापस रख देते हैं name को इधर कर देते हैं अब हर एक city में देख सकते हैं कि हर एक बंदे की कितनी है ठीक है दूसरी चीज आपको ऐसे नहीं चाहिए आपको चाहिए एक जगा city के आपने दिखा दी इसको हम copy कर सकते हैं copy करने के लिए आपको पूरा इसको select करना पड़ेगा copy किया और आपने यहां कहीं भी अपने हैसाब से paste कर दिया ठीक है अब क्या करता है कि दो आपके पास पाइवट हो गए इसमें जो field setting करेंगे वो इस पर effect नहीं करेगा और इसकी जो field setting करेंगे वो इस पर effect नहीं करेगा तो इस जगाप मैं दे सकता हूं यहां पर city wise है यहां city wise रहने देता हूं यहां पर मैं name wise देता हूं city है ठाक है name wise देता हूं ठीक है जी अगर आपको चैंज करना हो तो डिजाइन में जाकर आप कोई भी फार्माइट च्यूज कर सकते हैं। यह पायो पर यह आपशन तब ही दिखाई देंगे जब आपका यह सलेक्टेड रहेगा। आप हम्योंड आयगर कि यहां पर बैंड रोड थे इत्योंड केैं और थे कि एक हजना थे पर आप जाटी है और मैं शलएंड करता हूं tut यह स्पथा है की यह जागत थे पर अब नजाती है एक रो थोड़ी से वो दिजाइन के उपर डिपेंड करता है इसमें मेरे खाल से ऐसा जैसे यह आ गया आपका वाइट ग्रे वाइट ग्रे इस तरह से आगे तो दिजाइन के उपर पूरी तरह से डिपेंडेंड रहता है दूसरा करते हैं और इसके advance option को देखते हैं एक को हम delete कर देते हैं फिलाल एक पर ही work करते हैं तो यहां पर मैंने city wise sales ले लिए नेम आइज अब क्या करते हैं sales को थोड़ा सा बढ़ाते हैं city wise name wise या फिर ऐसा करते हैं कि अभी क्या है कि अभी हम इस data को copy paste करेंगे माली जे हमें normal एक report बनानी है अब पाइवट में क्या होता है कई चीजे चेंज होती है कई चीजे नहीं होती है तो इसके लिए हम mostly क्या करते हैं इसको copy करके यहां paste special कर लेते हैं तो यह हमारे पास raw data type में बनके आ गया अब इसमें देख रहे हैं क्या हो रहा है कि दिल्ली यहां आ रहा है फिर प्रदीप रफीक मतलब नेम और यह सब mix हो रहे हैं mix all the layers तो हमें क्या चीजिए यहां पर कि हमने का कि name अलग में दिखा है और यह city अलग में दिखा है नेम अलग cell में दिखा है एकी cell में ना दिखा है तो उसके लिए क्या करेंगे right click करेंगे पाइवट table option पर जाएंगे अब यहां पर आपके कुछ option है इसमें display पर जाएंगे third tab और यहां पर classic पाइवट table layout को select कर लेंगे इसमें क्या होगा जो हमारी मतलब 2003 के format थे वो कुछ इस तरह से थे जिसमें हर एक cell यूनिक data दिखाता था ठीक है जी इसमें एक column और add हो गया जैसे अगर basically देखिए आपका जैसे यहां दिल्ली दिखा रहा है तो दिल्ली का total यहां दिखा रहा है तो यह name वाली field इदर आ गई वापस इसको वैसे करना है तो classic table को off कर दीजिए बट इसमें क्या हुआ है कि कई बार यह off नहीं होता है कई बार आपका चल जाएगा कई बार नहीं चलेगा तो यह सारे option जो है design के अंदर भी दे रखें design के अंदर जाएंगे यहां पर report layout है show in compact form जो हम देख रहे थे वह compact form का था outline form वैसे यह आपका normal मतलब outline में cell अलग हो जाएंगे आपके tabular form tabular form में यह total भी दिखा देगा आपको साथ में पहले total उपर दिखा रहा था इसमें देखेंगे तो total उपर दिखा रहा था tabular form में यह नीचे एक एक total इनका add होता चला जाएगा माल लीजे आपको total नहीं चाहिए इस तरह तो इनको कहते है subtotals यह जो बीच बीच में हो जाते है तो यह design tab में आपके पास subtotal का column है do not show subtotal करेंगे एक ही बार में सबके off हो जाएगे कोई subtotal नहीं दिखाएगा अगर आपको वैसे देखना ही है तो option में जाके आप यह expand collapse का feature कर सकते है इसमें आपको full value दिखा देगा grand total दिखाएगा खाली जैसे ही आप में माइनस पे click करेंगे न तो यह दिल्ली का सारा total होके यहां दिखा देगा ठीक है साथ click कहा करना पड़ेगा उसके लिए click करना पड़ेगा पूरा select करना पड़ेगा ज्यादा एक साथ करना है तो आप यह option में expand entire field और collapse entire field करके दो option है इनको use कर सकते है ठीक है बाकि आपके पास option में यहाँ पर तीन चीज़े है field list button और field headers कई बार क्या होता है कि आपकी field list गाइब हो जाती है एक तो आप बाहर करें तो और टाईक करें तो यहां पर भी नहीं दिखाती है Click करने पर ही आती है तो यह क्या करेंगे field lists के कारण होता है अगर यह off होगा तो आपको field नहीं दिखाए शु चैक करेंगे तो आ जाएगा इसी तरह से button आप नहीं देखना चाथे तो यह बटन का है, बटन हसा सकते हैं लगा सकते हैं, प्लस माइनस वाले, ठीक है जी, ओपर जो title आ रहे हैं यह नहीं चाहिए, तो field headers, ठीक है जी, वो sum वाला अपनी जगह ही रहेगा, बाकी सब आप change कर सकते हैं, यह नहीं दिखाना चाहते हैं, तो इसे साथ से कर सकते हैं, ठीक है जी? कर सकते हैं सर पर कई बार क्या होता है ना कि माल लिजे आपका ये डेटा तो अपनी तरह से समराईज़ जो पहला है उसकी प्रियोर्टी लेता है ठीक है जी? कई बार डेटा को मैनिपलेट करना पड़ता है ये मतलब ये कॉलम यहां नहीं चाहिए यहां चाहिए और अगर हम इसको पाइवट में लेके आते हैं तो फिर ये पहले नाम के हिसाब से सौट हो जाएगा सारा पहले के हिसाब से मतलब यह रिपूर्ट बन जाएगी तो कई वार क्या होता है कि इनके कॉलम इदर से उधर करने पड़ते हैं तो वो इसमें पॉसिबल नहीं होता मतलब आगर इसकी फॉर्मैटिंग अपने डंग से करना चाहें तो बेस्ट यह रहता है कि रिपोर्ट यहां से बना ली हमने और इसके बार रहने दे और दूसरी शीट में कॉपी करें कॉपी करके फॉर्मैट कर लीजिए जैसा है दूसरा इसमें क्या हो रहा है कि अभी अगर मैं इसको करूं तो इसमें देख रहे हैं तो यह दिल्ली जो है एक ही सल में आ रहा है ठीक है जी कई आर क्या होता कि हमें मर्जिंग में चाहिए खाफी फॉर्मैटिंग अगर हम यहां कर लें तो बढ़िया है तो राइट क्लिक करेंगे पाइवर टेबल ऑप्शन यहां पे ले आउट पर्फेंड फॉर्मैट में पहला है मर्जंट सेंटर सेल्स बिद लेबल तो यह जैसे सेलेक्ट करेंगे तो क्या होगा कि यह मर्ज हो जाएगा मर्जंट सेंटर इस फॉर्मैट की जुरूरत पड़ती है तो इसको यूज कर सकते हैं क्योंकि पर चलिए पुराने ऑप्शन में देखते हैं कि इसमें क्या होता है कि इसी तरह से हमें डेटा चाहिए यहां ले गए और यहां अब डेटा का डेटा पाइवट टेवल में क्या होता है कि एक बार हम पाइवट से कई बार डेटा ले आते हैं चोटा अब फिर उससे फिर एक और पाइवट बनानी होती है अब कुछ और ही करना है उसमें पर अब इस डेटा से फिर से फाइवट बनानी है तो एक दिक्कत है इसमें कि इसमें जो है यह कॉलम खाली है ठीक है जी अब कॉलम खाली होंगे तो यह ब्लैंक मानेगा ब्लैंक करके ब्लैंक में सारी वैल्यू दिखाएगा तो इसके लिए क्या करेंगे और मर्जिंग हम लेकर आनी सकते मर्जिंग में चलेगी नहीं पाइवट तो इसके लिए सिंपल कॉंसेप्ट क्या है कि आप य इसके अंदर आप क्या करेंगे ब्लांक्स चूज कर लेंगे जिसे क्लिक करेंगे तो आपके जितने भी है यह देखे औरंज यू है नगे यह सिलेक्ट हो गए है जिए अब आपको क्या करना है एकक्वल्टू दवाना है आपको कर्दर यहीं होना चाहिए और अप अधरो तो उसने एक टू का रिफरेंस ले लिया अब आपको क्या करना है कंट्रोल दबा के एंटर दबाना है अब इसमें नीचे वाला भी सिलेक्ट हो गया था ठीक है जी तो आपका यहां डेटा पूरा हो गया पर यहां से गड़बड हो गया क्योंकि यह यूजस तिसल को सीलेक्ट करता है या तो आप इसको अंस डी-सीलेक्ट करें और नहीं तो एक और और ऑक्शन है कि इसमें लगा दे फिल्टर पूरे को करके और यहां से choose कर ले blanks खा ले अब blanks choose कर ली है अब पहले पर आ गए हम equal to दवाया और इसमें manually लिख दिया जैसे यह 3 है A3 है तो A2 ठीक है जी मतलब उपर वाली cell का reference दे दिया इसमें फिर इसको drag कर दिया अब देखेंगे तो क्या हुआ यह हो गया काम तो A2 डाला था ना इधर हमने A3 में तो उपर वाला reference लिया अब जब यह drag हुआ formula तो row column reference भी drag हुए तो A3 हो गया यह अपने उपर वाला ले रहा है अब यहां value पहले ही पड़ी थी तो इसलिए उसका रख रहा है तो blank वाले ने क्या किया अपने उपर वाले का ले लिया इस कारण इसकी value फिल हो गई लेकिन जहां फस्ट फरीदाबाद था पहले वाला फरीदाबाद उसने दिल्ली का reference क्यों नहीं लिया फिर? अगर हम A2 दिखा रहे हैं सब क्योंकि मैंने blank select किया था सर वो selected ही नहीं था आपके पास 2003 या 2010 है तो उसमें आपके पास 2013 या 2010 है तो आपके पास यहां पर design के अंदर रिपोर्ट ले आउट में एक चौथा option एड़ किया गया है repeat all item labels वो क्या करेगा वो आपको private के अंदर ही आपको data fill करके देगा उसमें कुछ करना ही नहीं है ठीक है यहां तो हमने यह concept लगा के कर दिया अब इसमें क्या करते हैं अब माल लीजिए कई बार आपको नीचे वाला data लेना है है अलब अपने एक नीचे वाला लेना है कि यह data हमारा जैसे इसको अलग फॉर्मेट में कर देते हैं पाइवर्ट टेबल आप्शन में जाके क्लासिक पाइवर्ट या कॉम्पैक्ट ले आउट में ले आते हैं इसको क्या होता है नीचे वाला data लेना पड़ता है जैसे हमने अभी उपर वाला लिया इसी तरह से हमें नीचे वाला भी लेना पड़ सकता है अब यहां करता हूं यह लीजे मान लीजे यह यहां है इस तरह से यहां नहीं है ठीक है यहां से उपर उपर फिल करना इस केस में भी आप ब्लैंक की सिलेक्ट करेंगे और इसमें क्या करेंगे इक्वल टू लगा के यह 16 है तो यह 17 ले लेंगे 16 रो है तो इससे नीचे वाली ले लेंगे अब नीचे पर ही लेंगे फिर यहां से उल्टा ड्रैक करेंगे अच्छा इससे क्या होगा ठीक है जी नीचे से उपर चला जाएगा लोजिक है बस अपने अपने सभी है अब क्या करना है इस पाइवट में मुझे एक एक लाइन का गैप चाहिए जैसे एक का डेटा खतम हुआ तो इच में एक लाइन का गैप आ जाए इसको पहले मैं कर देता हूं मर्जन सेंटर वाले ऑप्शन से मर्जन सेंटर में तो यह थोड़ा ठीक लगेगा अब मुझे चाहिए एक एक लाइन का गैप तो पाइवट टेबल ऑप्शन में जाऊंगा डिस्पले में इसमें क्या था इसमें क्या था इसमें जाए चलिए उसको देखके बताता हूं मैं भूल गया चाहिए चाहिए जल्दी जल्दी में याद लिए तो मतलब अब इसमें देखते हैं थोड़ा सेल्स को बनाते हैं यह तो रही फॉर्मैटिंग की बात इसमें कि किस तरह से कर सकते हैं दूसरा चीज यह है कि ग्रुप बनाना एक कॉलम और ले लेते हैं इसमें डेट का कि ग्रुपिंग में डेट का अच्छा खासा यूज है क्योंकि सेल्स होती है तो उसका कोई टाइम भी होता है क्योंकि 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 अगर आगे पीछे कर रहा है इसमें मुझे क्या करना पड़ एगा रेफरेश करना पड़ मैंने और कॉलम Candide में अब उसमें क्या करना पड़ेगा मुझे डेटा ही चेंज करना पड़ेगा चेंज पर सिलेक्ट करूंगा तो यह देख रहे हैं कि खाली बीवन से ले रहा है या तो इसको एवन करतीजिए नहीं तो आपको डेटा दुबारा सिलेक्ट करना पड़ेगा ठीक है जी चेंज डेटा सोर्स में जाएंगे यहां पर आपका ऑप्शन टेबल में चेंज डेटा सोर्स जैसे करेंगे यह डेट का कॉलम्ब भी आ गया इसमें माल दीजे मैंने डेट का सबसे उपर रख लिया नेम सिटी को हटा लिए डेट का सबसे उपर कर लिया अब मुझे इसमें से जानना है कि यहर्वाइज मंथवाइज कॉर्टर वाइज इस तरह के हम डेटा पर वर्क क कितनी है यह सब कितना है तो इस पर क्लिक करेंगे यहां पर आप्शन में आपके पास ग्रुप सेलेक्शन है तो ग्रुप सेलेक्शन करेंगे तो डेट में स्पेशल फीचर क्या होता है डेट और नंबर में स्टार्टिंग और एंडिंग इसमें आटोमेटिक उठा लेता ह अब हमें चाहिए month wise report की हर month में कितनी sale हुई या year wise पहले हम multiple selection है इसमें हम year wise पहले चूज करते हैं तो हर एक year की sale यहां पे दिखाने लगा तो यह year wise sale आ गई मेरी और इसमें क्या करता हूँ मैं group selection में एक बार और करता हूँ इसमें जोड़ देता हूँ month भी तो को लैप्स किया मैंने यहां से देखा तो यहां पर जनवरी फरवरी भी मेरे पास आ गया जनवरी फरवरी मार्च अप्रेल इसको format दूसरा कर देता हूँ ताकि visible हो यह भी दिखाई जो जनवरी फरवरी 2010 में जनवरी में कितने फरवरी में कितने हुई यह सारा दिखाने जाने इसको खोलेंगे तो अगर आपको डेट भी चाहिए साथ में तो आप इसमें वहीं पे जाके option में जाके group selection में जाके days भी select कर सकते हैं तो एक pattern में आएगा यहां पे click करके expand गया यह इसको करके मैंने collapse किया अब इसको मैं क्या करता हूं प्लस करता हूं अब यहां से प्लस करूंगा तो सारी date भी आ जाएगी ठीक है जी और summary आपको दिखाई रहा है expand करते यह total अपने आप ही change होते हैं जहाँ collapse करेंगे वहाँ summary दिखा देगा तरा हां जी हां जी तो यह mostly इसके लिए क्या करना पड़ता है लंबी चोड़ी calculation बिठानी पड़ती है अगर यह group का जो option है वो एक minute में आपको सारा का सारा year wise, month wise, minute wise हर तरह से दिखा देगा इसके अंदर हमें एक चीज़ का ध्यान रखना होता है कि अगर हमने खाली month select किया तो सिर्फ यह वही month ही दिखाएगा year का differentiation नहीं दिखाएगा और जनवरी हर year में January की sale दिखा रहा है तो इसलिए इन में से यह दो चीज़े जरूरी होती है अगर आपको चीए year wise quarter wise तो quarter select कर रखते है तो year wise आ गया साथ में quarter quarters भी आ गया इसके quarter one quarter two quarter three quarter four तिन-तिन महीने के उसमें बना दिये अब क्या करते हैं इसको group को हटाते हैं यहां से हाफ yearly भी देता है का हाजी quarterly quarterly देता है यह आपके option है month, year, days, month, quarter, year बस इसके अलावा कुछ नहीं है थेक है ठीक है ठीक है ठीक है हाइँ यह भी कर सकने कि जैसे आपको साथ साथ दिन के चाहिए तो यहां से number of days मेरे ख्याल से select कर सकते हैं उनको group कर देगा ओके तो एक January से साथ January तक ऐसे ऐसे करके group कर दिया इस ने जैसे पंदरा दिन का है fortnightly यह ओगया तर पंदरा दिन वाला वाला वर्क नहीं करेंगा क्यूए कि कपके इस और कोई किसी का यहने घ्टाउ कम करदेंगे तो यहन गूप करना चाहेंगे तो यहन गूर्ण गले कम पर देने आपके ग्रूप सेलेक्शन से भी आया आता है, ग्रूप फिल्ड में भी यही चीज़ आती है, दोनों यह आप्शन इसी के लिए है, तो अभी फिलहाल डेट को हटा देते हैं, और एक नई चीज़ अड़ करते हैं, क्वांटिटी, अब मैंने इस डेटा में क्वांटिटी भी है, अगर बीच में होता है, तो मेरे खाल से रिफ्रेश का ले लेता है, बीच में अगर बीच में भी, अगर बीच में आप डेटा इंसर्ट करते हैं, तो खाली रिफ्रेश करने पर ही ये ले लेगा आपको यहां पर, अब क्वांटिटी क्या है, मैंने क्वांटिटी वाइस से दिखानी है, यहां पर मैंने क्या करना है, क्वांटिटी को कॉलम फिल्ड में डाल दिया, तो यह क्वांटिटी आ रही है, कि हर एक क्वांटिटी की कितनी कितनी सेल हुई है, अब क्वांटिटी पर मैंने ग्रूप करना है, तो मैं वहीं जाओंगा ग्रूप फिल्ड में, और मैंने का यह, दस से नब्बे 20-20 के इनके गुरूप बना दे ठीक है जी अब इसमें यह आ रहा है कि हरीश की 10 से 39 की बीच की सेल कितनी है 30 से 49 की बीच की सेल कितनी है बनलब जहां quantity sold out हुई है 10 से 39 में ये हुई है 30 से 49 में ये हुई है 50 से 69 में ये हुई है ठीक है सार ठीक है यह तो हमने क्या किया था अभी तक टेक्स्ट को किया और डेट को किया नंबर को किया और डेट को किया अब क्या करते है कि कई बार जैसे हमारी सेल्स टीम है उनका हमने क्या किया कि तीन को एक के अंडर डाल दिया तीन बंदों को एक manager के under डाल दिया manager की check करने हैं अब वहाँ data में नहीं है हमारे manager हमने अलग से हमने का यार इन तीन हो का एक manager है उसको sales दिखाएंगे उसकी कितना है तो ऐसा करने के लिए यहाँ पर वैसे तो आप column add करके वहाँ से ले सकते हैं कॉलम में यहां पर डेटा एड कर देंगे नाम बंदों के मैनेजर कौन कोन है तो मैनेजर वाइस भी दिखा देगा पर कई बार क्या होता है कि इतकी दुख्की चेक करनी होती छोटी सी इन तीन बंदों का कोई मैनेजर है मैंने क्या किया ग्रूप सेलेक्शन कर दिया इस ग्रूप का नाम जो मर्जी देदू मैं मैं कहा दूँ विकास नाम का बंदा है इनका मैनेजर है ठीक है जी तो इसको देखना है तो यहां से प्लस माइनस करके इसकी भी सेख सकते हैं तो यह बेसिकली गृप बना सकते हैं हम सेलेक्शन के बेस पर कि कितने से कितने काम में करना है अच्छा दूसरा आप चलते हैं कि कैलकुलेटेड यहां पर हमारे पास हैं कैलकुलेटेड फील्ड और कैलकुलेटेड आइटम तो सबसे पहले बात करते हैं कैलकुलेटेड फील्ड की कैलकुलेटेड फील्ड में क्या होता है जैसा ही मैंने आपको आप्शन दिखाया गृप के जरिए इसी तरह हम यह बंदा यहां पर यहां पर इस फील्ड का नाम ले लेते हैं विकास और इसमें क्या करना है तो कुछ क्यालकुलीटीटिटीट पगल में आता है मल्टिप्लाइवाय अमाउंट तो इस तरह से कुछ टेटा पर दिखाना है जो कि हमारे पास इस टेबल में नहीं है तो कुछ calculation यहां पर भी available हो जाती है इसको calculated field के जरीए हम करेंगे हम क्या करेंगे यहां पर option में formula में जाएंगे calculated field चूज करेंगे field 1 मेरा इसको दे दिया मैंने amount की और यहां पर मैंने क्या किया इसको पहले refresh करना पड़ेगा ताकि यहां पर change हो कि आ जाए rate आ गया अब मैं क्या करूँगा यहां से calculated field यहां पर भी change हो गया amount amount क्या होना चाहिए हम formula दे सकते है इक्वल टू है अब यहां पर हमने का quantity यहां से insert कर लिया multiply का sign लगाया rate insert यह आ गया add अब यहां पर यह field add okay किया तो यह हमारा amount का total आ गया है यहां पर करने की जुरूद में हमने यहीं से कर दिया यह कौन सा total लिया इसने अब देखें यहां पर माल लिजे मुझे amount लाना है यह वाला एक तरीका है यहां तो मैं इसको data में change कर लूँ यहां से यह amount देना है quantity को multiply किया rate से then product हो गया amount product निकाला माल लिजे तो यह data यहां पर शामिल हो तो refresh करके ले आउँ और otherwise आप वहां नहीं करना चाहते तो यहां से आप जाके option में जाके formula में calculated field ले सकते हैं आप यहां पर नाम देंगे और यहां पर आप उसका formula change करेंगे जैसे amount का बताया था तो यह formula यहां आ गया ठीक है जी यहां से मैंने क्या किया था इसमें मैंने किया था quantity insert किया quantity into into rate insert field किया अब पुरानी है तो modify हो जाएगी नहीं तो नए के लिए insert आ जाता है ठीक है ठीक है तो यह आपका total होके आगया amount का ठीक है तो कुछ calculation हम इसके जरीए भी कर सकते हैं यह तो हमने किया calculated field items हो गए हमारे यह वाले जो यहां दिखा रहे हैं अब इसमें वही सेम चीज जो हमने पहले किते group के जरीए तो calculated item में यही होता है आपकी कोई भी field आती है मान लिजे name की field है तो मैंने manager choose करना था विकास अब इसमें भी formula लगेगा इसमें क्या है कि आपको हरे एक की value दिखा देगा अब यहां पे मैंने का कि अप एक यह था insert मैंने का plus इंसर्ट फिर से plus और यह तीन बंदों के नाम यहां add कर दिए जो कि विकास में आने okay किया तो इसके अंदर देखेंगे अब कर लास्ट में विकास added हो गया अब वो बंदे भी हैं इसमें पर इसमें दिक्कत क्या है इन सब को दिखा तो रहा है पर विकास की जो सेल जोड़ के दिखा रहा है वो यहां पर गलत impression डालेगे मतलब उस चीज़ पेफेक्ट करेगी तो मुझे क्या करना होगा मुझे वो बंदे यहां से हटाने पड़ेंगे नहीं तो टोटल गल्प देगा आपका क्योंकि यह इसका भी आइड करके अलग सही दिखा रहा है तो वो गुरुप वाला उप्शन इसमें ज्यादा यूज़ करना ठीक है ठीक है जी मैं इसको डिलीट कर देता हूं यहां से डिलीट भी यहीं से ही होगा आपको सिलेक्ट करके उसी में जाके डिलीट करना पड़े अदरवाइस आपका डेटा यह डिलीट करने का और कोई तरीका नहीं है अब आपने क्या चीज़ लगाई है क्या कैलकुलेटिट फिल्ड में क्या और कहां लगाया उसके लिए आप लिस्ट फॉर्मूला यूज़ करेंगे लिस्ट फॉर्मूला में आपकी अलग सीट पर फील्ड जो है calculated field है वो क्या है और उसका formula और अगर calculated item है तो क्या है उसका formula लिखा हुआ आजाए लिस्ट फॉर्मूला से solve order में क्या होता है कि आपकी calculated field वगेरा दिखा देता है जो होती है वह आप यहां से delete कर सकते हैं बाकि आप वैसे भी delete कर सकते हैं तो इसका कोई use नहीं है अब थोड़ा सा और complicated बनाते है डेटा को इसे अब यह दो दिन की sale हो गई माल दीजिए अब इनको दो दिन की या साथ दिन की ऐसे माइनस में दिखाने रहा है यह हम क्या करने माइनस क्या दिखा रहा है यह द्रैगिंग में कुछ option होते हैं जिसके कारण वो गड़बर दिखा रहा है ड्रैग के कारण उसमें अपना रेश्यो ले लिया था कुछ भी और बस डेटा चेंज करना हूं यह थोड़ा अब जैसे माल लीजिए यहां पर साथ दिन की sales है मुझे क्या दिखाना है यहां पर total sales दिखाना है पहले मैं इसको डेटा को रिफ्रेश कर लेता हूं और इसमें आयनी sales to amount इसको delete कर देता हूं calculated आइटम में से amount को यहां हाई नहीं ऐसे तो मुझे क्या करना पड़ेगा अभी तो पहले तो मुझे डेटा सोर्स अगेन सेलेक्ट करना पड़ेगा अहां डेटा सेलेक्ट करूं यहां पर क्लिक करके और नहीं तो एक और option है जिससे हमें बार बार जो डेटा चेंज करना पड़ रहा है अब अगर कोई नीचे लिखते भी हैं और बढ़ाते भी हैं बीच में लिखेंगे तो आएगा इसके लिए option क्या है कि आप ना कोई जो आपका डेटा है उसको एक बार सेलेक्ट कीजिए और यहां पर आपका home टैब में ही है format as table ठीक है जी format as table पर क्लिक कर दीजिए my data my table has header अब यह क्या करेगा इसको टेबल में convert कर देगा टेबल में convert करने का क्या फायदा है कि कोई भी आप इसमें करते हैं कोई भी entry करते हैं तो अपने आप ही वह उसकी range में आ जाता है इसी तरह से आप अगर इसमें नई entry करते हैं तो यह अपने आप range बढ़ा देता है उसकी और नई बढ़ाता है तो आपका यहां पर यह dragging का option है जिसके कारण आप तो इसकी range decide कर सकते हैं कि क्या होनी चाहिए जो भी इस range के अंदर होगा पाइवट table में automatically change होगा इसके लिए मैं क्या करना पड़ेगा या तो हम डालते वक्त देदें और नई तो यहां से हर एक table के बने पर उसका एक नाम हो जाता है तो यहां पर जब आप पूरी table को select करेंगे तो उसका नाम आ जाएगा table 1 यह आप इसका नाम change भी कर सकते हैं मैंने data के नाम से दे दिया data यह sales 2, sales 3, sales 4 यह क्या लिया हुआ हमने वोलमस इतने ज़्यादा क्यों लिए है यह device sales कर दिया हम sales 1, sales 2 table 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह device sales माल लीजिए और इसका table 1 के नाम से नाम आ गया पूरा जैसे आप control दबाएंगे तो इस पर इसका यह पूरी table select करेंगे तो इसका नाम बताएगा आपको तो इसका नाम table 1 है अब हम क्या करेंगे जो अपना data source है इसमें यहां से यह range हटा के यहां पर table 1 दे देंगे तो इस table के अंदर जो कुछ भी होगा आपका आता रहेगा सपोज जैसे मैंने नाम लिख रखते हैं कुछ आ रहे हैं अभी इसमें विजे कोई नया नाम अड़ करता हूं इसके अंदर नीचे में क्या करना पड़ेगा मुझे खाली रिफ्रेश करना पड़ेगा data source पर रिफ्रेश आपको करना ही पड़ेगा अब यह इन सब का था मैंने क्या करना है इस साथों का total add करना है या तो मैं इसको दिखाऊं और या तो मैं साथों दिनों की total sales दिखाना चाहता हूं तो वही वाला option यूज़ करेंगे अपना calculated field यह calculated field वाला calculated field वाला इसमें क्या करेंगे हम नई field दे देंगे total और इसमें इसमें insert field प्लस Kas सब्सक्राइब कर देंगे यहां पर हमारे पास फील्ड आ गई टोटल के नाम से अमांट वाली को मैं डिलीट कर देता हूं ओके तो यह टोटल की फील्ड आपकी पास आ गई है यहां पर जिसमें सारे चीजों का टोटल इसमें दिया हुआ तरीका वही है कि अगर यहां तो आप इसके बगल में टोटल दें फॉर्मूला लगा के यहां से यहां उसको ग्रूप बना लें एक वो बैटर रहेगा डाटा यहां तो मैंने यह दे दिया यहां पर टोटल यहां तो यहां पर डेटा होना चीज़िए सकता है अपर आपर अटा धाWhich क्या होता है कि कई ऐचीन काजीण में नहीं कर सकते और कई इतना बड़ा होता है कि हम उसको ला भी नहीं सकते Excel के अंदर तो उससे खाली एक Link रखते हैं और बाकी जो Calculation है वो यहीं कर लेते हैं अपने आप ठीक है जी तो यह इनके Calculation के तरीके है बाकी Option देखते हैं यहां पर जैसा मैंने आपको दिखाया था वैल्यू फील्ड सेटिंग में अभी मैं क्या करता हूँ एक दो दिन की सेल लेक्ट करता हूँ अब दो दिन की सेल आ रही है दिल्ली की ये सेल्स वन सेल्स टू परदाबाद की सेल्स वन सेल्स टू तो आप यह देख रहे होंगे वैल्यू जो है इसमें यहां कॉलम लेबल के अंदर आ रहा है इस वैल्यू को जब हम रो लेबल में डाल देंगे तो यह कुछ इस तरह से दिखाएगा ठीके से मतलब यह आपकी वैल्यू जो है रो में आ जाएंगी कॉलम की बजाएं कॉलम में इस तरह से वैल्यू को मूव कर सकते हैं आप और बाकी देखते हैं इसमें जो आप्शन है वैल्यू फील्ड सेटिंग में जाएंगे इसमें आप इनका number format set कर सकते हैं एक चीज तो, number format मालेज़े आप currency में दिखाना चाहरे हैं इसको, currency में दिखा सकते हैं, show कर सकते हैं, या कोई आपका custom format है, Indian number format जैसे मैंने बताया था, उसको डाल सकते हैं, यहाँ custom format भी चलता है, इसको number format जैसे में कर देता हूं है, अब यहाँ पर आपके जो grand total आ रहे हैं, एक इधर आ रहा है, एक इधर आ रहा है, यह आपकी choice है, आप इसने दिखाना चाहें ना दिखाना चाहें, डिजाइन में जाके आपके पास यहाँ पर grand total है, तो यहाँ से, off for row and column, दोनों को select करेंगे, ना आपको वो दिखाएगा, इधर का, ना column का, ना column का दिखाएगा, ना row का दिखाएगा, on for rows and column, दोनों का आगया, on for rows only, खाली row का दिखा रहा है, या फिर on for column only, खाली column का दिखा रहा है, जहाँ का चाहें, वहाँ का दे सकते हैं, ठीक हैं जी, अब वो जो मैं आपको एक, उसकी blank row की बात कर रहा था, वो यहाँ से है, यह रहा, design, इंसर्ट blank line after each item, इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ जैसे हरीश का data आया, यहाँ तक, यह साही रहा, इसके बाद एक line insert हो गई, ठीक है, मुझे इसकी जुरूरत यहाँ पड़ती है, पाइवट फील option margin center कर दिया हमने, इस तरह से हैं, और, subtotal, यहाँ, यहाँ एक data खतम हुआ, एक आपका blank line आ रहे, design, यह इस तरह से, ब्लैंक blank line आ रहे हैं आपकी बीच बीच में, तो आपकी मर्जी है, design में से, लगा सकने हैं आटा सकने, बाकी जो पाइवट टेबल options हैं, वो आपके यहाँ पे बीच है, option के अंदर option का जो है, वो same, आपका ऐसे काम करेगा, सब total नहीं चीए मुझे, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इसके अंदर, चलते हैं, रिपोर्ट फिल्टर को, रिपोर्ट फिल्टर अभी तक हमने यूज नहीं किया, अब इसमें मैं city को डाल देता हूँ, और sale डाल देता हूँ, साथो दिन की, इनको ले लेता हूँ, column के अंदर, अब यहाँ पर मैंने, अब जैसे आपको एक चीज़ देख रहे हूँगे, यह सम आफ सेल्स वान आ रहा है, आप इस नाम को चेंज कर सकते हैं, अब यहाँ पर जो नाम आ रहा है, इसको चेंज कर सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, पर यह है कि वो फिल्ड लिस्ट की तरह सेम नाम नहीं लेगा, तो कुछ अल्टर करके लगाना पड़ेगा, तो नाम थोड़ा चेंज कर सकते हैं, अब क्या करते हैं, मैंने यहाँ पर रिपोर्ट फिल्टर में सिटी डाली है, अब इसमें क्या है कि आपका एक फिल्टर हो जाता है, आप दिल्ली की देखना चाहें, तो दिल्ली की सेल्स आ गई, फर्दावाद की, फर्दावाद की, यह कट्टे एक मतलब छीट रिपोर्ट की तरह बन गया, मल्टिपल सेलेक्शन करना चाहते हैं, तो यहां मल्टिपल सेलेक्शन पर आउन कर दीजिए, फिर यह कममाइंड सेल दिखाएगा, पर इसमें यह नहीं पता पड़ेगा कौन सी किस की है, और सिलेक्शन करेंगे तो सब की दिखाएगा, अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, हमे में डाल दिया, अब मुझे हर एक बंदे को उसकी सेल्स भेजनी ही, ठीक है जी, कि आपकी साथ मों दिन में इतने इतने टोटल हुआ है, तो नेम के अंदर सारी आ गई, पर एक एक करके सिलेक्श करके कॉपी पेस्ट मारूंगा तो फिर मतलब टाइम ज्यादा लगेगा, और वापस यहां पर एक option है, show report filter pages, ठीक है जी, यह option पर जाएंगे, तो report filter pages में जो भी होगा वो आपको यहां पर दिखा देगा, इस पर जैसे ही okay करेंगे आप, आपके देखेंगे यहां पर उनके नाम की sheet बन गई, अलग-अलग, ठीक है जी, हर एक का data आपके सामने filter हो ठीक है, ठीक है, अब इसमें क्या होता है कि इतनी सारी sheet तो आ गई, अब आप copy paste करके करतो देंगे, बट इसमें formatting का भी एक लफड़ा रहता है, तो कुछ को तो हम sort out कर सकते हैं, जैसे हम pivot table नहीं भीजना चाहरे है उसमें, तो इसको इखटा करके shift दबा के आप यहां तक एक सारी sheet select हो गई, यहां से उपर से दबाया Ctrl C, और paste as values कर दिया, तो सबकी pivot हट गई, बाकि हम जानते हैं कि हर जगा तीसरे number पे ही यह values को column है, तो यह मुझे चाहिए नहीं, तो यहां से मैंने इसको delete कर दिया, तो हर जगा से वो भी delete हो जाएगा, दूसरा मुझे यह ना हाँ इसको नहीं छेड़ूँगा क्योंकि हर एक कि city अलग अलग है, तो खाली मैं उपर उपर से formatting थोड़ी बहुत कर सकता हूं, यहां ज्यादा तर ऐसा भी कर सकता हूं, यहां पर डाला मैंने, और यहां पर merge रेंटर कर दिया है, मैंने लिख दिया हाँ, sales report for the month for the week, इसना से कर दिया, normal formatting जो मैं, उपर उपर कर सकते हैं, नीचे क्योंकि data उपर नीचे हो आओगा हर जगा, तो यह किस तरह की report मैंने भेजनी है सबको, अब मैं बाहर क्लिक करता हूं, यहां पर देखूँगा, हर एक की report वैसी ही बनी हुई आदे, ठीक है जी, एक साथ format की हुई, ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, तो maximum formatting पाइवट टेबल में ही कर लीजिए, क्योंकि बाकी जब इसको करेंगे, तो आपको थोड़ी बहुत कुछ करनी पड़ेजी, और एक खटे का है कि shift के साथ सारी sheet आप एक खटी select कर सकते हैं, एक खटा ही इसमें formatting हो गई, ठीक है जी, अब मुझे इसकी ज़रूत नहीं, ठीक है, तो report filter pages का ये काम होता है, ठीक है ठीक है, ठीक है जी, मारकी इसको अब को करते हैं, हमारे पास ये data है, मैं इस फाइल को save कर देता हूँ, private data, मैंने save कर दिया, बंद कर दिये file, यहाँ पे save हो गई, एक अलग file खुलता हूँ, अब मुझे उस file से यहाँ पे लगाना है, पाइवट, मतलब दूसरी seat से, यहाँ पे लाना है data, मतलब बगैर खोले उसको, यहाँ पे पाइवट लगाना है, तो उसके लिए पहले हमें data connection अड़ करना पड़ेगा, या फिर, या फिर हम यह use कर सकते हैं, एक हमारे पास shortcut है, आल्ट, डी, टी, तो इसमें आपका option होता है, डी, पी, पी for parrot, उसमें क्या है, यह अलग आता है, एक classic pivot table का आता है, इसमें एक color data source के नाम से एक चीज होती है, बाकि इसमें भी देख लेते हैं, इसमें भी देख लेते हैं, अच्छा, इसमें भी आता है, आप देखेंगे कि नॉर्मल में इंसर्ट से जाएंगे, तो ऐसा layout आएगा आपके सामने pivot table का, और आल्ट, डी, पी करेंगे, तो यह वाला आएगा, यह classic layout में है, तो दोनों में यह external data source के option available है, external data source, choose connection, browse for more, कहीं से भी browse कर लेगा, desktop में कोई भी file हो, कहीं भी हो, हाँ जी, desktop चूज किया मैंने, और यहाँ पे मेरा pivot data है, open किया मैंने, इसके अंदर मेरी 3-4 sheet दिखा रहा है, मेरा sheet 1 पे data है, वहाँ से select करेंगे, इसमें not only by a table, कोई भी external data choose करने के लिए हम RDP use कर सकते हैं, हाँ दोनों use कर सकते है, RDP का वो पुराना था, मैंने सोचा इसमें नहीं होगा, पर दोनों में ही है, ठीक है जी, so choose connection से, मैं एक वार फिर देख लीजे कैसे किया, choose connection पर जाए वो file select कर लेंगे, जहाँ वो रखी होगी, private data open, यहाँ पे आ गया, यहाँ से वो sheet select कर लेंगे, जिसके अंदर data है, okay, okay, अब देखेंगे, यह सारे के सारे यहाँ पे आ गए, ठीक है सार, सारे का सारे data वहाँ से उठा लाए, तो यह बगएर कोले, आप किसी भी sheet को use कर सकते है, तो यह था सार, आपका पूरा पाइवर टेवल, अब आपको चार्टी बनाना है साथ में, तो बस आपको क्या करना है, यहां से पाइवर चार्ट पे क्लिक कर देना है, तो चार्ट बनाना है वो, यह आपका बना बनाया आजाए, जैसे जैसे इसमें changes करेंगे यह वैसे वैसे चलेगा आपका, जो डेटा होगा उसे साब से चार्ट आपको शो करता रहेगा, तो पाइवर चार्ट का तो इतना ही है, यह थी हमारी सर्फ पाइवर टेवल, अब इसमें क्या करते हैं, पास दस मिनट का ब्रेक लेते हैं पर स्टार्ट करते हैं, ठीक है, ओके, ओके, थी तो अरतालीस हो रहे हैं, पूरे हैं, बारा बज़े स्टार्ट करते हैं चलेगा, अपर राम से चाह पानी करो, एनर्जी बूस्ट कर लो थोड़े से, तो प्यजु जैसे घ्यज़र लेता क्लिक करेंगे फॉर्माइट चार्ट एरिया खुल जाएगा तो नो फिल नो फिल सॉलेड फिल कोई भी कॉलर चूज करना ग्रेडियन्ट इफेक्ट चूज करने के लिए कुछ प्रिसेट्स आपके पास पहले से होते हैं जिनको आप चूज कर सकते हैं अब जो प्लॉट एरिया आप उसको सिलेक्ट करके नो फिल पर सिलेक्ट कर सकते हैं तो आपका पुराना दिखाएगा पिक्चर्स में ट्रांसपरेंसी भी आप सेट कर सकते हैं अब जैसे इसमें भी प्लॉट एरिया में भी दिखाने लगा पिक्चर्स तो नो फिल कर देता हूं इसकी ट्रांसपरेंसी में कम कर सकता हूं क्यों आपके पास यह दिखाना चाहते हैं मैं दिखाना चाहते हैं आई हुआ है तो यह ब्रडर कलर नो लाइन कर दिया तो कोई भी लाइन नहीं आएगी इसके आज पास आप इस लाइन करें तरहे हैं वहां चुछ क्योंते हैं वी यह से खुली लाइन तो युद्ध इस भुट करकें और सब्सक्राइजों कि लाइन का स्टाइल यहां से चूज कर सकते हैं कंपाउग टाइप मैं से लाइन डैस में रखनी है तो वो चूज कर सकते हैं कर दो है कि इसकी फॉर्मैटिंग है खोड़ा सा राउंडड में दिखाना चाहते हैं यह राउंडड में दिखा देखा है यह यह राउंडड में दिखा रहा है थोड़ा से राउंडड कॉर्नर कॉर्नर और राउंड हो जाते हैं इनका एक पहले एक एक का थोड़ा बहुत था इसमें हलका हलका गुलाई और इसमें भी राउंडड में दिखा दिया के बाद शैड़ो शैड़ो आपको देनी है चार्ज की तो प्री सैट्स हैं पहले से चूट कर सकते हैं कर लाज देखें वाली पर शैड़ो आपकी जब तक पूरी तरह से बात में करेगी जब तक रिसमें लाइन ना हो शैड़ो इंटर्नल शैड़ो एक्स्टर्नल यहां की चूज को यह डैकोरेशन है सब इसका ग्राफ्स का अहां जी हां यह डैकोरेशन ही है मोसली बाकि 3D स्टाइल में थोड़ा बहुत ही वह आता है ज्यादा कुछ खास नहीं प्रेजेंटेशन के लिए कभी-कभी अच्छा रहता है ठीक है ना हागी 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 और देखने हैं Legend में, Legend में क्या करते हैं? आप इसकी Position Decide कर सकते हैं. Top में रहना किया है, इदर आ गया. Bottom में रहना किया है, इदर आ गया. Right, Top Right, यहां से चूज़ कर सकते हैं. इसमें भी fill color है, solid color, इसके अंदर color plug से अपने इस आप से fill कर सकते हैं, same चीज बॉर्डर भी इसका, बॉर्डर style भी shadow भी आप यहां से choose कर सकते हैं, next आते हैं category axis पर, horizontal और vertical इसमें क्या होता है कि कई बार आपके पास numbers होते हैं, तो आप number formatting भी है आपके साथ, यहाँ पर, जैसे आपको यह वाला चाहिए, currency में चाहिए, यह वाला चाहिए, currency में, number format यहाँ से currency का चूज कर सकते हैं, currency आजाएगी, ठीक है भी, आपके एक्सेस option में हैं, यह tick marks वगेरा हैं, इसकी formatting है, यहाँ पर यह चोटी चोटी टिक marks दिखने हैं, हाँ दिखने हैं, तो यह अंदर होने चीए, बाहर होने चीए, यह आप चूज कर सकते हैं, यह बाकि इसमें एक चीज ए, category in reverse order, जैसे sale 123457 इदर आ रहा है, category in reverse order में, 765412, ऐसे कर के आजा, और increasing decreasing style में डालना होता है, increasing decreasing में कैसे, बढ़ते करम में यह उतरते करम में, वो charts में, यह तो आपके data पर होता है, अच्छा, वहापे फिर data अगर हम sort करेंगे, तो फिर उसी साफ से वो graph बना देगा, यह भी बना देगा, इसमें तो mainly आपकी होती है, फॉर्मैटिंग सारी, तो यह इसकी formatting जो है, इसमें आपका, जो axis में आपका, यह number format एक्स्ता है, और category in reverse order है, दूसरा कोई आप fill कर सकते हैं, वही चीज़ें दुबारा दुबारा यहाँ, जैसे color fill हो गया, gradient fill, line color, line sky, सब चीज़ें वही चीज़ें, एक चीज़ें alignment, alignment कैसे रखने हैं, कई बार हमारी category होती है, ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं आप आ रही, इदा, इसको क्या करेंगे, यह जब एक से ज़्यादा character हो, तो अपने आप align, यह vertical alignment यह horizontal, त्राइब करेगा, vertical alignment, बट चेक्स direction क्या है, कि आप इसकी direction decide कर सकतें, कि ऐसे दिखना चीए, जिसे जगे कम होती है, फील्ड ज़्यादा है, तो इसकी साथ से choose कर सकतें, यह custom angle choose कर सकतें, जिसे 45 degrees करेगी, जिसे सारे अपने इसकी साथ से, नेक्स चलते हैं, देटा के उपास, यह अपना जो column है, सीरीज का, सीरीज में क्या होता है, कि अप इसके लिए मुझे, दो लेनी पड़ेगी पहले, तो एक इसको increase कर लेता हूँ, डेटा को यहाँ, जब मैं सीरीज सेलेक्ट करता हूँ, तो यह overlap, separated overlap, अलग-अलग दिखाएगा, overlap में एक के उपर एक लग जाएगी, अब पीछे वाला नहीं दिखा रहा है, क्योंकि पीछे वाली सारी कम की बेली है, तो इसका आप चूज कर सकते हैं, ताकि इन दोनों के बीच में जितना gap है, तो वो यहाँ से चूज कर सकते हैं, कि कितने मोटे कितने पतले होने की, तो इसका अलग-अलग दिखाना चाहता है, तो gap यहाँ पर, primary axis, secondary axis, और क्या दिखते हैं, इसके अंदर fill, color वलर के वही option है, fill आप यहाँ से आप color चूज कर सकते हैं, कोई भी इसका, gradient fill दे सकते हैं, pictures दे सकते हैं, कोई इसमें, in columns के उपपर, इनमें एक और चीज है, कि जितने आप select करेंगे, अभी यह देख रहे हैं, कि सारे selected हैं, दुबारा click करेंगे, तो एक single selected हो जाएगा, तो single formatting भी आप कर तकते हैं, किसी एक single का भी color change कर तकते हैं, ठीके, दुबारा click करेंगे, तो फिर वापस सारे select हो जाएंगे, बाकि border style, shadow, सब होई ती है, 3D format, थोड़ा सा 3D look में आता है, तो formatting के सारे option यहीं से ही है, बाकि देखते हैं, अज़र हम इस पर data series पर right click करते हैं, यह select कि हमने, तो इस उको भी right click किया, add data labels, add data labels जब select करेंगे, तो इसके उपर, data label, मतलब आपका data दिखाने लगी है, अर एक column दूपर दिखाना है, तो add data labels, अब इनकी अलग formatting होती है, अब इस पर right click करेंगे, format data labels जएंगे, तो इसमें क्या दिखाना है, आपको value दिखाना है, category name दिखाना है, यह series name भी दिखाना है साथ में, whole data ऐसे अपना आप select कर सकते हैं, दूसरा इससी position का होनी चाहिए, center में होनी चाहिए, inside and, inside base, outside and, तो उनकी यह position है, आपकी number format भी आपका same ऐसे ही चूज कर सकते हैं, माली जे currency में दिखाना है, इससे आपको दिखाना है, और कि color वलर फिल कर आने सेम वैसे ही, सारे option वैसे हैं, alignment इनकी भी text direction को change कर सकते हैं, अब label position यहाँ से center कर दी, यहाँ पर ऐसे ही चाहिए हमें, यहाँ से choose कर सकते हैं, अब हमने क्या करना है कि एक data label को हटा जैते हैं, select करके delete करेंगे तो हट जाए रहे हैं, माल लीजे grid line ज्यादा तंकर दी हैं, आपको grid line select कर लीजे, इस पर delete button प्रेस कीज़ें तो delete हो जाएंगे, अब क्या करना है कि माल लीजे यहाँ पर एक चीज मेरा sales है, टार्गेट है, तो sales target में क्या होता है, माल जो दूसरी field आपकी target है, तो इसको क्या कर सकते हैं, इसका change series chart type, right click करके और line chart पर आयाते हैं, तो दूसरा वाला जो chart है वो line में convert होगे, दूसरा वाला line में convert होगे आपका, वो कैसे किया, select करके, select किया, right click किया, change series chart type, वापस इसको column में कर दिया, select किया, right click, change series chart type, इसमें कर दिया, उसमें कई चीज़ा नहीं करती है, पर line वाला आपका चल जाएगा, line एक कौन भी दिखा रहा था जिना, हाँ, कौन तो वो मैंने किया था न, तो वो सबको इक कौन में बदल दिया था, पर line आपका अकेले line में बदलेगा, आच्छा line अकेले line में बदलेगा, क्योंकि वो 3D format का पार्च है, बाकि आपको इसको color वालर सेट करना है, तो पहले से जो design दिया है, वो यहाँ पे हैं, हमारे पास, यहाँ पे भी इसी तरह चार्ट टूल साथ हैं, बाहर क्लिक करेंगे तो नहीं मिलेगा, चार्ट पर क्लिक करेंगे तो इस चार्ट टूल के अंदर design layout format, तीन आपके option खुलेंगे जो आपको इसी के, तो पहले तो master layout आपको यहाँ से मिल जाएंगे, उसके ज्यादा यह वाला यूज़ करते है, चार्ट with data, यहाँ है, तो चार्ट with data mostly ज्यादा यूज़ करते हैं हम लोग, ज्यादा यूज़ में clarity रहती है लिखता भी साब है, ठीक है, डेटा भी है, सब कुछ है, तो चार्ट layout, आपके पास different charts layout हैं यहाँ पर, पहले से ज्यादा मलबा लग से वो करने की ज्योशन, यहीं मिल जाते हैं आपको कापी options, तो जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं इसको, बाकी आप जैसे आप देखने होंगे sales one two three four इसमें दिखा रहा है, ठीक है जी और दिल्ली फरिदाबाद यह column में, आप चाहते हैं कि दिल्ली फरिदाबाद यहाँ आना चाहिए, बाकी sales one two three four वैसे columns में दिखाए, तो यहाँ पे है switch row column इसको select करेंगे, तो दिल्ली फरिदाबाद यहाँ आ गया sales one two three यहाँ आ गया, बाकी layout में देखते हैं, chart title आपको दिखाना और नहीं दिखाना यहाँ से दिखा सकते हैं, कई option आपके सारे यहीं पर मिल जाए, grid lines आपको दिखानी है नहीं दिखानी, grid lines नहीं दिखानी, none कर दीज़े, access नहीं दिखाना है, none कर दीज़े, लाने हैं वापिस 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 यहाँ पर इन्हीं सबके हैं, show data table, do not show data table, legend, legend की position, सब यहाँ पर आपके पास पहले से दिए गए option, अधर से format में जाने की जुरूत नहीं परपिते हैं, आपके सारे format layout वाले एकाप किताब यहाँ मिल जाएगा आपको, वापके format, format में, फोटी-फोटी formatting है, ज्यादा कुछ नहीं, जो area select होगा आपका उसी पर work करने लगे गए, यहाँ से मुस्टली आपका काफी काम हल हो जाएगा, यहाँ से मुस्टली आपका काम हल हो जाएगा, बाटी अब में चार्ट पर आते हैं, चार्ट के अंदर जो हम देख रहे हैं grid line, अब देखेंगे यहाँ पर मैं दो city है मेरी, अब मैंने क्या करना है, इस से connected नहीं रखना इस data से, अभी यह data से connected है, यहाँ पर जैसे अगर मैं कोई change करूँगा, तो आपको चार्ट में यहाँ चीज़ दिखा रहे हैं, आप चाहरे हैं कि इस data पर dependent ना रहे हैं, चार्ट के अंदर ही data हो, कोई भी चीज़ होती है, आपका यह series का formula इस चार्ट के उपर dependent करता है, इस से पहले देखते हैं कि चार्ट, ब्लैंक चार्ट को कैसे बनाना है, तो मैं delete कर देता हूँ, इंसर्ट करता हूँ, चार्ट, ब्लैंक चार्ट एक मैंने किया, अब मैंने क्या करना है, right click किया, select data, select data करते ही, इसमें यह मेरे पास full क्या आया, चार्ट डेटा रेंज, चार्ट डेटा रेंज यह हो गई, पहले तो इसमें automatic ही ले लिया, जैसे आप मैं select किया, और switch करेंगे तो यही से भी switch हो जाएगा, चीक है, चीक है, और नहीं, वहां से नहीं देना चाहते, कई बार automatic नहीं लेता है, माल लीजे, इसमें, मेरा यहा इनका gap पर data में, तो अब जब हम select करेंगे तो नहीं लेगा यह, लेगा भी तो दिक्कत करेगा, अब यहां पर नहीं आया कुछ भी, selected है पर आया है नहीं कुछ, इसके इसमें क्या करना है, इसको भूल जाइए, यहां से डिलिट कर दीजे, manual entry करते है, manual entry किस पर असे करेंगे, select data में करें, यहां पर legit entry को करेंगे, add, यहां पर मैंने क्या किया था, series name मैंने दे दिया city, और इसमें दे दी मैंने दो value, दिल्ली, परिदाबाद, ठीक है जी, city आ गई, दो entry है, अब इसको edit करूँगा, यहां पर, यह horizontal के लिए, और यहां से, axis label range, एक यह हो गया, series one, edit, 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 अच्छा, अच्छा, ओ, ने, ने, यहां पर मैंने गलग चीज़ लेगी, मैंसे add करता हूं, मैंसे दिल्ली, फलिदाबाद, इंडूचुली add करना परेगा, यहां से, पहले यह ले लिए मैंने सारे, enter, और जो यह value ले रहा हूं मैं, यहां से ले रहा हूं, ठीक है जी, दिल्ली, फलिदाबाद, वगयरा करके उधर आ गया, बाकि data इधर आ गया, ओके किया, एक data enter हो गया, यह खाली पहले दिन की sale है, हाँ जी हाँ, अब दूसरा मैं enter कर रहा हूं, नहीं यार, इसमें entry कहीं गड़ बला रही है, यहां पे sales हाई, remove कर देता हूं, sales, हाँ, अब भी है, यहां से sales select की, यहां से यह एक दिन की sale, ओके, एक गई, अब फिर add किया, मैंने यहां से sales to select की, और यहां से उसका data select कर लिया, यह दूसरे दिन की sale, ठीक है जी, अब यह दूसरे दिन की sale आ गई है, अब इसमें मुझे category देनी है, यहां से category दे दूँगा, यह, ठीक है जी, तो यह आपका नीचे add हो गया, यह, ठीक है सर, दोबारा देखते हैं एक बार, काफी confusion हो गया काफी, हाँ, दोबारा से एक बार देखते हैं, राइट क्लिक करके select data करेंगे, add करेंगे, पहले मैंने series name select करना है, देन उसकी यह एक हटा देंगे, series value select करेंगे, ठीक है जी, यह आपका यहां पर तुरंत ही दिखा देगा, series 1 यह, यह value select हो गया, अब add करेंगे, फिर से series 2 select की, और यहां उसका data select करना है, ठीक है, दूसरी series भी आ गई, legend entry यहां आ लगी, इसी तरह तीसरा करना चाहें, तो यह series यह, तो एक एक जैसे select करते जाएंगे, वो फिर एक एक वर्टिकल ग्राफ बनाता जाएगा, यहां पर यह, अब इनमें कमी क्या है, add तो कर दी हमने, यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, 6 दिखा रहा हो कि हमने यहां की entry नहीं दिया, और यहां से horizontal axis के entry देने के लिए इससे edit पर click करें, और यहां से horizontal axis पर switch कर ले, यह, यहां पर आपके show कर गया, काम हो गया, अब चाहें तो यहां से switch करें, अगर हम entry नहीं देंगे तो फिर वो 1, 2, 3, 4 ले लेता by default, हाजी हाजी, वो index position दे देता है actually, अच्छा ठीक है, ठीक है साम, तो यह जो chart बना है, यह वैसे नहीं बनाया जा सकता, कि automatic बने गाई नहीं, अगर यहां पर जैसे gap है, तो automatic में यह chart नहीं बन सकता, फिर इसको one by one बनाने का select कर करके, add data करके, जैसे हमने किया, right click, select data, अब इसमें मैंने entry करी थी, यह आपको selection दिखा रहा है, दुबारा से add करा, एक यह स्टूज कर लिया, नाम, और यहां पर उसका data स्टूज कर लेना है, बट वो फिर column delete कर दें जादा अच्छा नहीं है? नहीं, वो मैं वह ऐसे बता रहा हूं कि exceptional, जहां आपको delete ना करना, वैसे लगाना पड़ जाए, कभी भी, ठीक, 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 ठीक हर बार data ही नहीं चेंज करते हैं ना सरम, हाँ, तो यवार ऐसी फंस जाती है कि नहीं अब ऐसे ही करना है, तो वहां के लिए हैं यह सारी की हैं, बाकी चलते हैं हम सीरीज के formula पे अपने हैं, जो से हम select करते हैं, यह sales one का जो है, यह हर एक series का, हर एक legend का एक series formula होता है, जो आप select करेंगे, जो हमारा sales one का है, तो यह horizontal category का यह रहा, vertical का यह रहा, यहाँ पे हमें data दिखाता है, इसमें क्या होता है, पहला point है आपका series के formula में चार चीज़ें होती है, पहला जो होता है, वो हमारा series का title होता है, इसका title होगा, title क्या होगा, यह sales one, ठीक है जो, दूसरा इसका data होगा, नॉर्मल सी बात है, नहीं, इसका data नहीं, इसकी यह होगी, headings होगी, यह दिल्ली, फरिदाबाद, यह सब, category होगा, पहला name, दूसरी category, तीसरा जो होगा, इसका data होगा, यह वाला, और चौती होती है, इसकी position, जिसे यहाँ पर यह first number पर दिखा रहा है, तो यहाँ one होगा, second वाले को देखेंग है, तो इसका third होगा, तो अब मैं पता पढ़ गया, कि इस formula के ऊपर सब चल दा है, तो इस formula को अगर हम change कर रहें, तो यह उसके हिसाब से work करेंगे, data से कोई लेना देना नहीं, सारा खेल इस formula का, अगर मुझे इसको ले जाके third position पर लाना है, तो मैं बस three करूँगा यहाँ तो यह third position पर अपने आप चला रहें, तो यह third position पर अपने आप चला रहें, तो यह manual change हो जाएगा, अब यह यह चीज़ वैसे नहीं चेंज होगी आपके, इनका और कोई तरीका नहीं, ठीक है, अब मैं कह रहा था कि इसमें, जो है मेरे को इसके उपर dependent नहीं रहना है, इस character में data कर देना, तो यह series का formula यह तब कुछ कर रहा है, मैं इसको select किया, मैंने पहली entry को, और F9 दे दिया, F9 से जो value वाली position होती है, वो इसमें आ जाती है, इसी तरह data को select किया, मैंने फिर F9 कर दिया, दूसरे को, तो यह entry भी इसमें आ गई, आप देख रहे हैं, यही वाली entry एक array format में आ गई, कर लिदे सकते हैं, इनकी entry इसी तरह से हो, इसी तरह मैंने दूसरे को select किया, तो इसकी value entry आ गई, enter प्रेस कर दिया, अब आप देखनेंगे कि dead वाली series को select करने पर, यहाँ पर कोई निसान नहीं आ रहे है, यानि कि अगर मैं इसको delete भी कर दूँ तो उसक कुछी, कोई फरक नहीं पड़ता है, sales 2 अगर मैं delete कर देता हूं, तो उससे, यहाँ पर कोई फरक नहीं पड़ेगा, क्योंकि यह अपना data अपने आप ही ले चुका है, इसी तरह से मैं हर एक का data कर सकता हूं, इसका कर सकता हूं, पॉमा के अंदर की value ले, तो ज्यादा बेटर जाएकर नहीं तो, F9 क्या करता है, calculate करता है, selected को आपके, और enterprise करते ही वो fix हो जाती है, अहां हां, चिक जाए, अब last one को कर देता है, यह होगा, अब यह हमारा chart अपने आप में होगा, इसका किसी data से कोई लेना देना नहीं, अज़र मुझे इसे change करना है तो, यहां से value change कर रखते है, तो यह chart चार्ट अपने आप में अकेला बन गया, अब जिस तब फोड़ा कर, advanced features और देखते हैं, माल लेजिए हमारे पास यहां तो बैंक है कुछ, A&B, SBI, ICICI, यह पीन बैंक है और इसके amount है कुछ भी कह सकते हैं, हमने यहां से एक chart बनाया, अब मैं यह चाहरा था कि, जो SBI वाला है, यहां से data को और द्राब कर देखते हैं, मैं यह चाहरा था कि, जो SBI वाला है यह red वाला, यह इस पर logo लगा आ जाए इसका, अब हर एक पर logo दिखाए, पिक्चर में दिखाए, ताकि हमें easily पहचान सके नहीं, तो मुझे legend का बारबार reference लेना पड़ रहा है, तो यह कैसा करते हैं, एक SBI का logo फाइल कर लेते हैं सब से चाहले, इमेजेस पर जाके कर लेते हैं, मानली जी यह वाला ले लेते हैं, copy image किया है यहाँ से, अब यहाँ paste करना है, यह आ गया, कई बार क्या होता है कि यह paste होने पर आता नहीं है, कुछ ऐसा होता है, तो उस case में क्या करना है, आपको paint में जाना है, MS Paint आपके पास होता है, यहाँ पर paste करना है, फिर इसी कोई copy करना है, सब paste करेंगे तो फिर हो जाएगा, अब इसको क्या करते हैं, इसको rotate कर देते हैं, अब इसको क्या करना है, हमने control C दबाना है, अब यह मैंने clipboard पे ले लिया है, का क्लिप बोर्ड पे चड़ जाता है, अब फॉर्माट डेटा सीरीज में यह आऊंगा, right click करकी, फिल में गया, अब यह clipboard आ गया आपका, क्लिक किया तो यह आपके सामने यह बदल गया ठीक है यहां दिखाने लगा आड डेटा देखा देखा दिया यह लाइन कलर लाइन वगरा दिखाना है मुझे और लाइन ताकि उसकी वो पता पड़े लिमेट अप्या किया करना है मैं ने हमां ली यह लिए बनाना है अपने तरब में लोगों को पिक्णर बना और शेप कर दिया कर दिया इसको कर दिया, अब यहां पर लिख दिया, पी एन ली, इसको जैसा भी लुक देना चाहूं, वैसा दे दिया मैंने, बाकि इसके अंदर को size को बड़ा करना है मैंने, तो यहां home में जाके होगा, इसका size बड़ा कर दिया मैंने, अब क्या करना है मैंने, यह shape है, ऐसे copy paste करने स मेरे ख्याल से होगा नहीं, और होगा भी तो एक दिक्कत करेगा कि इसके आसपास, जब हम इसको copy करते हैं, control C दबाएंगे, यहां पर है आपके पास, copy as picture and paste as picture, paste special में, तो paste as picture जब आप करेंगे, तो आप यह देख रहे हैं कि इसके आगे न, यह खाली area है, यह selection area इसका यहां effects करेंगे, इसलिए मुझे क्या करना है, इसको copy करके paste as picture कर दिया मैंने, और फिर मैं गया crop में, जैसे picture select करूँगा, picture tool आजाएंगे, crop करूँगा, इसको इसकी exact limit पर ले आउँगा, कि कितनी मुझे चाहिए, कितनी चाहिए, यह, यहां से मैंने picture card crop कर दो, अब यह, इसका selection area इतना हो गया, अब मैं क्या करूँगा, इसको control की करूँगा, इन पर जाऊँगा, format data series, fill पर जाऊँगा, picture and text में, clipboards, ठीके जी, आपकी यह भी हो के आगे, ठीके जी, आई की आई को उड़ाई देते हैं, अब इसका थोड़ा सा और color color change कर लेता हूँ, इसके बाद, अपने एक माल लीजे, format करके अच्छा सा वो बना दिया, एक चार्ट बना दिया, आपने अच्छा format करके, आप दूसरी जगा भी सेम ऐसा ही, या किसी और data पर ये चार्ट बनाना चाहरे है, तो इसका थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, इसको क्या करना है, आपने इंसर्ट करके कोई भी चार्ट, ये कॉलम चार्ट इंसर्ट कर लिया, अब क्या करना है, इस चार्ट पर गए, कौपी किया इसको, यहां पर गए, इस चार्ट को सिलेक्ट किया, और यहां से हमने क्या करना है, फॉर्मेट्स, LEASE QUI गए, तो सेम फॉर्मेट्स इस पर कौपी होगा ये आप एक थीम चाइप में बनानी पड़ता है ना, चार्ट A की फार्मैटिंग टाइप के होने पड़ी है, उस फार्मैट आप चार्ट सो पेस्ट कर सकते हैं. नहीं बार बार उसको फार्मैट करने के जूरुद में पड़े हैं. यह तरह आपके सामने कॉलम चार्ट, पार्टी चार्ट का अपना अपना यूज है, जैसे हमारे पास पाई चार्ट है, पाई चार्ट यूज होता है शेयर में, कि हर एक का कंट्रिब्यूशन कितना है? सब्सक्राइब है. अब यह तरह दो हैं, बना है कंट्रिब्यूशन कितना है, कंट्रिब्यूशन जानने के छिए हम पाई चार्ट यूज करो, यह हमारे पास पाई चार्ट है. राइट क्लिक करें में एड डे टा लेबल, इसके डेटा लेबल के फार्मैटिंग में क्या होता है? कि आप इसमें पर्संटेट भी दिखा सकते हैं, इतना पर्संट, इतना पर्संट, इतना पर्संट, इतना पर्संट, इतना पर्संट, इतना पर्संट, वैल्यो दिखा सकते हैं, अमा लेजे हमारी जो तीन चार वैल्यो वह बहुती कम है, इसके मुकाबले, एक है, यहां दो ह यह तीन है यह चोटी छोटी होगा जो की आर्मोस्ट इन्विजबल टायती है इसके लिए क्या करना है हमने तो सिलेक्ट करके इंसर्ट में जाके पाई आफ पाई चार्ट है यहां पे आपका जो है बचे हुए एरिया का जो भी आपका इन्विजबल टाइप का होगा उसका सेपरेट एक चार्ट बनके आ जाए अच्छा उसका एंलार्ज्ट व्यू दिखा दिद्ध है अब इसमें पांच का तो अलग दिखा रहा है एक का अलग दिखा रहा है देखिए एक का अलग दिखा रहा है वो इसके अंदर नहीं इसको क्या करना है राइट क्लिक करेंगे यहां पर सेकेंड पाई का है सेकेंड प्लॉट कंटेंज 2 वैल्यू थ्री वैल्यू प्रवल्यू तो आप यहां से वैल्यू सिलेक्ट कर सकते हैं कि जो लास्ट वाला है वों किकिने वैल्यू दिखाएगा तो मैंने 3 value selected कर दिया अब यह easy है बज़ना बाकी इसको separate कर सकते हैं आप चाहें तो एक हिस्से को अलग निकालना है खाली अगर आपको एक हिस्सा अलग निकालना है तो जैसे यह अलग निकालना है एक बार क्लिक किया दुबार क्लिक किया यह मैंने कर गया ठीक है और मैंटिंग चूज कर सकते हैं लग लग फॉर्मैटिंग चूज कर सकते हैं और चाहे तो इससे 3D लोग में भी देखा सकते हैं यह वाला आता है आपकर 3D पाई के तरह और लग तुब तो सॉलम चार्ट और पाई चार्ट अब उसके बाद आता है फ्लो लाइन वाला हम कभी यूज़ करते हैं लाइन वाला यूज़ करते हैं जब आपके पास डेटा ज्यादा होता है यहां देखे फ्लो लाइन पे जब आपके पास डेटा ज्यादा हो बहुत ही ज्यादा हो तो उसमें हम लाइन फ्यूज़ करते हैं इंसर्ट यह लाइट हलका फुलका हो तो कॉलम इससर्ट चल जाता है पर आपके पास जब ज्यादा डेटा होता है कि कॉलम अब आपके पास जगह ही नहीं है डालने की कॉलम क्योंकि कॉलम वो जो है एक लिमिट तक ही दिखाएगा उससे ज्यादा तो दिखाई नहीं सकता यहां इसके लिए लाइन यूज़ कर लेते हैं प्रेंड टाइप में दिखाने के लिए कि हमारी एक पिछले इतनी सदियों से चलती हो आरिये से वो दिखाने के लिए तो यह फ्लो लाइन इसके लिए इसके लिए इसके अलावा जो आपके चार्ट होते हैं बार चार्ट से हम कॉलम चार्ट की तरह ही हैं बाकि इसी के रूपे हैं फून और यह सब लाइन लाइन चार्ट और स्कैटर चार्ट स्कैटर चार्ट भी सेमी इसी तरह से ही होता है लाइन को छोड़के यह वो दिखा देता है आपको यह वह लाइन की जगह पर आपकी खाले डॉट दिखाएगा बापकी आपके अदर चार्ड में है कुछ बाकि लाइन चार्ड और प्रॉलं चार्ड में फिर फरग क्या है जिस्ट डेटा तो सेई में दिखाता है स्पीस का कंजम्शन इसमें कम होता है हाँ सर्थ आप देखे क्या होता है यहां पर डाल देता हूं इंसर्ट लाइन तेकर जी ऐसे पांसोर डाटा कॉलंग के लिए लो पांसोर लाइन का दोनूमें कम्पायर करेंगे अब यह देखी कॉलम स्पेस में तो कोई फ़रक नहीं है यह देखिए लाइन जो है आपका लाइन की तरह यह हलका सा पॉइंट चाहिए पर इसको तो यह मोटाई चाहिए ने कॉलम के ताफ में लाइन को तो आप इतना भी चोटा बड़ा वह कर सकते हैं कि इसलिदे यह हुआ पर इसको कर дूमा पर को अमतले मिलिये रहे दिखा अधिगा सब्सेख्याचर ही नहीं पत्त पड़द है तो बस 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 बेसकर है है तो चार्टि नहों डेट दिखा रहे है ठीक है बजी है कि जब आपके पास data ज्यादा हो तो line का use होता है standard है औके बने ही इसी यह से बाकी है आपके पास और तरह तरह के chart है जैसे y chart का मैंने दिखाया था उसी तरह आपके पास donut chart भी होता है कौन सो chart? donut chart यह पाई की तरह ही है अच्छा अच्छा डूमार चार्टी इसमें बोला दिखाता है पादी सब अपकुछ अलग-अलग तरह के चार्ट ने हैं अपने एरिया चार्ट एरिया एक के ऊपर एक ओवर्लैप्ट आ रहा है कितना ख़वर कर गए हरे मजब जरूरत के इसाब्त ही होते हैं जो भी आपको दिखाने में तो यह आपका चार्ट में तो वैसे को कुछ खास होता नहीं बस यह main concept होते हैं एक series का formula होता है बाकि अब जो चार्ट को मैं एक automate करते हैं user forms के जरीए अब आपको दिखाता हूँ एक developer tab होती है हमारे पास अगर आपके पास यह tab नहीं आ रहा है तो excel में जाके यहाँ excel option popular में जाके यह show developer tab का होता है इसे check कर दीगी आपकी developer tab आ जाएगी अब developer tab में दो तरह के control होते हैं यहाँ insert पर जाएंगे तो यहाँ पर आपके form control होता है एक form control है एक active x control है active x control जो है सिर्फ VBA में use करते हैं और form control जो है without VBA के use कर सकते हैं बाकी आपको इस पर दिखाता हूं जिस चार्ट को हमने करना है offset का असल फर्मूला याद है आपको offset का offset का फर्मूला हमने क्या किया है offset का फर्मूला जो है आपका एक reference लेता है उसके बाद इसको row number बताईए मैंने बताया दो और column number मैंने बताया 3 enter करूंगा तो उसकी value मुझे दिखा देता था है जो इसका reference है वो उसको zero position मानता है इसको zero यानि कि जब मैं column में आगे बढ़ता हूँ तो zero यह हुआ one column यह हुआ two column यह three column यह इस तरह से लेता है इसी तरह row में zero row यह हुआ first row यह second row यह third यह हुआ तो second row का मतलब हो गया zero one two ठीक है जी third column का हो गया यहाँ से zero one two three यह तो आपको यह यह value दिखा रहा है यह ठीक है जी तो offset का formula हम चार्ट को automate करने में लगा सकते हैं हमाँ लिजे आपके पास ऐसी city wise बहुत लंबी चोड़ी entry है और हर city का आपको अलग chart बनाना है यह किसी दो cities में comparison करना है chart का वो भी आप चूज कर सकेंगी कौन सी city कौन सा है मतलब एक किस तरह से flexibility देनी है ठीक है जी तो उस चीज में हमारे user controls काम आते हैं पहला तो हमें offset का formula से करना पड़ेगा मैं इसको यहाँ copy कर लेता हूँ ठीक है जी रो के लिए माल लीजे मैं यह use करूँगा यहाँ से अब मैं क्या करूँगा offset का formula लगाँगा reference ही यह दूँगा और row मैं choose करूँगा यहाँ से ठीक है जी इसको fix कर लेता हूँ क्योंकि मैं इसको drag भी करूँगा और यह अपना यह reference भी fix कर लेता हूँ और जो column है वो column में एक एक करके अपने आप choose करूँगा जैसे column मेरा हो गया यहाँ zero column हो गया जीरो कॉलम कौन सा हुआ यह फर्स्ट कॉलम हो गया आपका जीरो कॉलम का मतलब है same column जैसे reference इसमें दिया था मैंने जीरो कॉलम ए एवन दिया है तो यह reference है यह reference है तो जीरो कॉलम हुआ यह zero position हुई zero row और zero column अगर हम increase करते हैं तो फर्स्ट रो यह हुई second यह हुई third यह हुई ठीक है जी फर्स्ट रो यह हुई इसलिए दिल्ली दिखा ठीक है जी और zero column मतलब यही इसे लिए दिल्ली दिखा रहा है अगर मैं इदर डाल देता हूँ one तो यह मुझे first column का data देखा देगा ठीक है जी zero one ओके ओके ओक्ड़ तो यहां तो मुझे चाहं चाहिए one मुझे यहां चाहिए zero यहां चाहिए one यहां चाहिए two इस तरह से सेट करना है मैंने थ्री पॉर पाइव और यहां तो सिक्स अब देखिए रो का जो कंट्रोल है मैंने इसमें दे दिया है कि यहां से सेट करेगा जो भी हो तो अगर मैं टू दबाता हूँ तो यह फरिदाबाद आ गया थ्री दबाता हूँ तो नॉड़ा आ गया इसी के साथ ही सारा डेटा चेंज हुए जा रहा है मेरा ठीक है जी अब मैं क्या करता हूँ इस खाली इस हिससे पर चार्ट लगाता हूँ इंसर्ट कॉलम चार्ट मान तो यह इश्या कर दिया मैंने अब इसमें क्या है कि जैसी वनद वार हूँ तो डेली का दिखाया तू दबाएया तो फरिदाबाद का दिखाया थ्री दवाया तो नॉड़ा का दिखाया सारा चार्ट चेंज हो रहा हूँ मेरा यह पर एक प्रॉबलम यह है कि बारबार 1 2 3 कौन देता रहे हैं, इसके लिए मैं चूज करता हूँ, डेवलपर में जाके, इंसर्ट में जाके, कॉम्बो बॉक्स, यहां से कॉम्बो बॉक्स चूज कर लिया है, मैंने ये एक लिस्ट बॉक्स की तरह ही होता है, अब इस पर आप राइट क्लिक करेंगे फॉर्माट कंट्रोल करेंगे तो इसमें यहाँ कंट्रोल में दो अप्शन होते हैं इंपुट रेंज और सेल लिंक तो इंपुट रेंज जो आप इसकी लिस्ट में दिखाना चाहते हैं वो दे दीजिए और झाप रो दे रखाना धिशा यहां से चूज कर दिया यह दिए मैं थोड़ा सा 3D लूक में आएगा अब क्या है कि कोई भी वेल्यू सेलेक्टेट नहीं है तो जीरो दिखा रहा है ठीक है जी और जैसे ही कोई सेलेक्टेट होगी कि जिस पोजीशन पे वो होगी उसका इंडेक्स नंबर यहां मिल जाएगा आपको फरिदावाद को सेकेंड नंबर पर मतलब जो मैंने ऐसे डेटा से लेक्षिस पर फर्स्ट पर डेली है सेकेंड पर फरिदावाद थर्ड पर नॉड़ा तो इसी तरह से यहां से वह सैल लिं ठीक है जी तो जैसे आप चूज करते जाएंगे आप देखते जाएंगे ठीक है ठीक है ठीक है साथ यह प्रेजेंटेशन में भी अगर हम पीपीटी में डालेंगे पीपीटी में भी कंट्रोल कर सकते हैं सेंबे नहीं सर नहीं कर सकते हैं यह सिर्फ एक्सल में होता है ठीक इसका यूज होता है डैश बोर्ड *** तो क्योंक huge ppt का तो एक बार होता है कि एक यू बार मेंटिक में वार डैश बोर्ड का यूज होता है कि 1 बार बना के उने management को दे दिल्या ठ्स इसका यूज होता है अब दो cities की comparison करनी है मैं क्या करता हूँ यहाँ पर एक और offset ले लेता हूँ अगले का जो selling के वो कहीं और दे देता हूँ मतलब रोज जो है मैं कहां यहां से choose करवा देता हूँ ठीक है जी offset का formula same रहेगा मेरा अब बस इसमें मैंने क्या करना है यह जो यह है मेरा इसको मैं इसको से देता हूँ ठीक है जी यहां से यह अब यहां से दे दिया मैंने इसको क्या करूँगा मैं इसे select कर लूँगा यहां से यह range बढ़ा दी मैंने और इसको एक और combo box ले लेता हूँ ठीक है जी यहां right click format control दुबारा से input range दे दी यह वाली और इसका cell link जो है मैंने यहां choose कर लिया ठीक है जी 3D shading अब इसको लगा देता हूँ यहां थोड़ा से चार्ट को बढ़ा कर देता हूँ और इसका formation थोड़ा से चेंज कर देता हूँ यहां पर मेरा जो भी मैं सिलेक करूँ आँ यहां से उनका मुझे यहीं पर comparison दिखा दे रहा है। ठीक है दो स्टीज कर बीच में दिए कॉम्पैरिजन कर दिया मैंने सब्सक्राइब यह दोनों साइड में क्या फरक है यह लव्ट साइड और राइट साइड में मैंने इसका कॉम्बो बॉक्स का लिंक यहां से दे रखा है और जो डेटा आ रहा है वो इस कॉम्बो बॉक्स से आ रहा है ठीक है जी चार्ट में मैंने क्या किया है इसकी रेंज को बढ़ा दिया दोनों फिल्ड ले लिए चाय कोई भी हो ठीक है तो इन दोनों का डेटा आपको दिखाए गया तो यहां से कोई भी चूज करूँगा जैसे दिल्ली और नॉड़ा में कंपैरिजन देखना है तो यहां दो शिटीज का कंपैरिजन देखना हूं अब यह जब पून्य और नॉड़ा का डेटा तो यही है ना नीचे वाले में और उपर वाले में नई डेटा कहा लिए ना नई डेटा सेम नहीं है ना अब डेटा तो आपका यह यह है अब देखिए नौडा से में बदल रहा हू हम उसको फरिदाबाद में तो कि प्रिदाबाद का जैसे यहां पर 58-40 4 ऐव फाइव है मट उपर भी है 58-48 44प फरिदाबाद फरिदाबाद यही अच्छा च्छा यह चीन्ज नहीं ले रहा है इसको लेना चाहिए तह पर ले लिंक चेंज नहीं हुएं नहीं है यह यह चेंज हो गया यह ठीक है जी नाइन जी नाइन ओपर क्या रहा है फरीदाबाद प्र फरीदाबाद क्यों है उपर ऑके जब ही तो गड़बर कर रहा है अब लेगा साइए अब सभी है वो एक अब गलत उसका ले राता है यूनिक वैल्यू में ही काम करता है यहां पर एक दिल्ली वियल अगेन है यह गड़ू है तो अब यह आपका वर्ट अपस में यह काम करेंगे अब मुझे क्या करना है सर मैंने क्या है कि एक लिस्ट बॉक्स सिलेक्ट करता हूं और मतलब या फिर ऐसा करता हूं एक वर्सेस का बटन अड़ करता हूं मैंने कहा कि जब यहां पर न चेक बॉक्स हो तब कंपेर करें जब यह चेक दो तो राइट क्लिक किया फॉर्मैट कंट्रोल बाइडिफाल्ट मैंने चेक रखा या अंचेक रखा जो भी आप रखना चाहें और सेल लिंक दे दिया मैंने कहीं भी इसके यहां दे दिया अब यह क्या होगा जब चेक दोगा तो प्रूर रिटर्न करेगा अब इसमें मैं डेटा पर क्या चेंज करूंगा इस ऑफसेट के फॉर्मूला से पहले एक वो लगा दूंगा इप का फॉर्मूला कि इफ यह कुल टू फॉर्मूल से यह यह कुल टू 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 है यह टू फॉर्मूल्स देने के विजरूत नहीं अपने आप यहीं से उठा लेगा अगर यह फॉर्मूल्स है तो ब्लैंक कर दे अधर्वाइज यह फॉर्मूला चल ले दे तो यह ले गया और यहां से क्या होगा जैसे मैं क्लिक करूंगा यह वैल्यू आती जाती रहेगी वर्सस में दिखाना चाहिए है उल्टा हो गया इसमें नॉट लगा देता हूं नॉट क्या करेगा रिजल्ट को पलट देगा यह फॉर्मूला यहां कोपी कर लेता हूं क्योंकि बार बार करना पड़े तो अब जब चेक करूंगा तो आजएगी वैल्यू ठीक है जी अब यह फॉर्मूला मेरे को यहां लगाना है क्या मत ड़ी आताउब करेगा थां कि कि आता हुँषवे जी कि लगा cause लगार यहां कि अ कि अब देखिए जैसे चेक बटन आप आफ करेंगे कोई अलग डेटा नहीं दिखाएगा जैसे करेंगे कंपारीजन करनी हो अब वर्क नहीं करेगा जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो कंपारीजन वर्क करने लगेगी हटा देंगे हट जाएगा इसी तरह से आप हमारे पास जिस तरह हमने कॉम्बो बॉक्स यूज किया उसी तरह लिस्ट बॉक्स भी यूज कर सकते हैं सेम प्रॉपर्टी यह उसकी भी यह लिस्ट बॉक्स है यहां मैंने लिस्ट बॉक्स लगा दिया है लिस्ट बॉक्स में एक डिफरेंट चीज करता हूं फॉर्मैट कंट्रोल करता हूं इन्पुट रेंज में मुझे इसका यह देना है तो इनकी लिमिटेशन है यह खाली जो वैल्यूज आपकी इस तरह से हैं सीधाई में हैं वो ही लेगा यह वर्टिकल में नहीं लेगा तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा पहले तो इस वैल्यू को मैं ट्रांस्पोस कर लेता हूं ट्रांस्पोस का एक फॉर्मूला है आपको सिलेक्ट करके क्या करना है कंट्रोल शिफ्ट एंटर करना है अब मैं जे क्या करना साथ सेलेक्ट करने है एक टू कंट्रोल शिफ्ट एंटर ज्यादा सेलेक्ट कर लेए तो यह यह पे जितनी भी हैं यहां पर मेरे पास इस तरह से मिल गई अब मैं दे सकता हूं इसमें फॉर्माट कंट्रोल इंपुट रेंज अब इसमें क्या करूंगा आपसेट में एक चीज खाली छोड़ी थी पहले तो मैं इसकी रेंज को घटा देता हूं इसको रेंज कर देता हूं यहां तक मुझे ज्यादा चाहिए यह नहीं यह सारी डिलीटी कर देता हूं मुझे इसकी जुरूरती नहीं अब मुझे इसके नंबर से यह कॉलम नेम चाहिए ठीक है जी तो पहला आपसेट का फॉर्मूला तो यहीं लग जाएगा रिफ्रेंस यह हो गया रो जो है हमेशा ही जीरो है चाहिए मुझे यहां पर और कॉलम जो है मुझे यहां से चूट करना है ठीक है जी तो यहां से जो भी सिलेक्शन होगा यह मुझे हेडिंग वहां बदल के दिखा रहा है इसी तरह से मैंने यही फॉर्मूला इसमें लगाना है जो कॉलम है वो मैं यहां से चूट कर रहा हूं अब क्या करेंगा जैसे सेल्स वन तू त्री फो जो भी सिलेक्शन करूंगा उसी के खाली डैटा दिखाएगा चार्ट भी उसी साथ से चेंजिए कर जाए ठीक है जी चार्ट को जितना चाहिए उतना वह आप करते हैं तो इनका जो भी कुछ होता है वह सेल लिंक ही होता है इस तरह से आपको एक और चीज दिखाते हैं इस पिन कंट्रोल है इसमें खाली दो ही बटन होते हैं इनको फॉर्माट कंट्रोल करते हैं इसमें क्या है कि करेंट वैल्यू कितनी है इसकी मैं सेट कर देता हूं वन मिनिममम वैल्यू वन और मैक्सिममम वैल्यू यह कितने चार चार देता हूं इंक्रिमेंटल चेंज जब एक बार बटन दबाऊं तो कितना चेंज होना चीज तो वन इसका जो मैं सेल लिंक दे देता हूं यह वाला दे देता हूं अब देखिए जब मैं इसको क्लिक करूंगा तो यह अपने आप वैल्यू आपकी चेंज होगी ठीक है जी क्लिक क्लिक करकर करके हर एक यह इसी तरह हमारे पास यह भी होते है स्क्रॉल बार इसको भी चूज कर सकते हैं इसकी भी करेंट वैल्यू में वन दे देता हूं मैक्सिमिमं वैल्यू वन इसमा मैं दे देता हूं मिनिमısıम वैल्यू वन मैक्सिमिम वैल्यू किसका यह दे देता हूं ओक ell कि यहां से जैसे मैं कि इसको क्लिक करूंगा यह मेरी सीरीज बदलने के लिए दे दिया मैंने यह भी सेम गाम करें दूसरा होता है आपका यह रेडियो बटन रेडियो बटन का यूज बता देता हूं जैसे आप रेडियो बटन सेलेक्ट करते हैं तूनिंग वावाजन से जलता है उसमें कितने भी रेडियो बटन हो आपके यह क्या करता है एक बार में एक ही क्लिक होगा जैसे चेक बॉक्स तो आप अगर दो लेते हैं तो दोनों को चेक कर सकते हैं पर रेडियो बटन का क्या होता है कि एक बार में एक ही क्लिक होता है और ये खटा काम करता है कितने भी रेडियो बटन लगा दें उनका सेल लिंग हमेशा एक ही ले गई है जैसे मैं कोई भी सिलक क जाता है पर कई वार क्या होता है कि हमें दो गृप की जरूरत पड़ गई है ना उसमें यह ब्रेकिंग जरूरी है मालों हमने दो किसी और के लिए Babe lleju और तो इसमें हम गर्लूप ऑक्स ले सकते हैं कि स्में हमारे पास गृर्प ऑक्स होता है तो यह क्या होता है इंडिजिवल हो जाता है अब इसको आप ग्रुप बॉक्स के अंदर कोई चीज ले लें तो इनका सलिंग अलग आप चूज कर सकते हैं तो अब यहाँ चूस करेंगे तो यह वन टू दिखा रहा है यहाँ चूस करेंगे तो यहां वन टू अलग दिखा रहा है तो फिर आपने उस पे आ जाएगा ठीक है सिर्ण वह बाक्ता सेट पर ना पड़ेगा इसलेगा पिर वैसे चलेगा ठीक है, ठीक है सर, ठीक है, तो यह थे आपके total controls, इसमें एक label होता है, label का कोई खास use नहीं होता, label खाली लिखने के लिए होता है, वो तो हम cell के उपर भी लिख लेते हैं, वैसे भी, text box के, ठीक है जी, तो अब इसकी आप revision कर लीजेगा, क्योंकि इसके बाद हम formula खतम करते ही, dashboard करेंगे, जिसमें यही सारी चीज़े होगे, इसमें इसी practice करना आज, ठीक है न, हाजी हाजी, ठीक है सर, चलो, thanks, thanks Sandeep, ठीक है सर, कल फिर कितने बज़े करा जाए, दिन में करा जाए, कोई दिक्कत नहीं है, दिन में तो मेरा रहता है न, यार, company चाहता हो न, में तो, अच्छा, अच्छा, रात में वही time है, जो पहले था, हमारा साड़े 10 वाला, अच्छा, साड़े 10 क्योंकि साड़े 10 में फिर, अच्छा, लेकर जाता है, हाँ, नहीं, नहीं, ऐसा है न, सर, मुर्ली का जो चल रहा है, वो वाला चल रहा है, डैश बोर्ड वाला, आपको भी मैंने ये करा दिया है, तो आप भी डैश बोर्ड कर सकते हैं, तो साथ में हो जाएगा, बाकि जो एक्स्ट्रा क्लाशी जाएगा, बैसे दे तुमा, ठीक है, चलो ऐसा कर ला, ठीक है, ठीक है न, सर, चलो ठीक है, कल फिर साड़े 10 में, ठीक है सर, ओक्या, ओक्या, झाल हृची है, तो जाएगा, झाल है, भी दुमा, आपको जाएगा करा दो है, जाएगा।